Hello and welcome to iLeana Tech. तो आज की जो हमारी वीडियो है वो है हमारी SMC Committee के ऊपर कि आपने उसको ऑनलाइन कैसे फिल करना है, कैसे आपने उसकी जो डिटेल है वो आपने ऑनलाइन फिल करनी है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल iLeana Tech को, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो बात करते हैं हम एसएमसी कमेटीज़ के रिगार्डिंग। तो इसके रिगार्डिंग जो एक लेटर सर्कुलेट हुई थी उसमें इन्होंने कुछ डायरेक्शंस दी थी कि आपने इसको आपने कैसे फॉर्म करना है, कैसे आपने जो इसको आप जब क्रिएट करोगे तो आपके पास क्या-क्या ऑप्शंस होने चाहिए, क्या-क्या इसके जो डायरेक्शंस हैं वो सारी की सारी जो गाइडलाइंस हैं वो यहाँ पर उन्होंने एक पीडीएफ फॉर्मेट में आपको बताई हुई है कि जैसे कि टोटल इसके जो थर्टीन मेंबर होंगे इसमें से जो नाइन मेंबर हैं वो पीटीए के होने चाहिए। तो इसमें जो आपकी जो घट्टो घट्ट पंज स्त्री मेंबर होने चाहिए हैं, सकत्तर तो बिना बारह मेंबरी कमेटी विच घट्टो घट्ट फिफ्टी परसेंट जो है वो फीमेल स्टाफ होगा, फीमेल मेंबर्स होंगे। तो ये सारी की सारी जो गाइडलाइंस है वो इन्होंने यहाँ पर बताई हुई हैं, ये आप रीड कर लेना। परफॉर्मेंस आपको यहाँ पर दिए हुए हैं एंड then ये परफॉर्मेंस आपके क्या होंगे, फिल होंगे। पर जो बाकी काम आपका होगा वो सारा का सारा ऑनलाइन होगा। बट यहाँ पर इस बार इन्होंने थोड़ा सा इसमें चेंज किया है। एक तो आपके यहाँ पर तेरह मेंबर जो हैं वो होंगे यहाँ पर आपके टोटल SMC Committee के, प्लस टू मेंबर्स आपके क्या होंगे, एक्स्ट्रा होंगे। वो आपके कौन से होंगे, एक आपका होगा सोशल वर्कर, एक आपका होगा एजुकेशनिस्ट। उसके लिए आपको यहाँ पर उसकी रजिस्ट्रेशन करवानी पड़ेगी। तो जब आप epunjab school web portal पर जाओगे तो यहाँ पर देखिए एक लिखा हुआ है एसएमसी नॉमिनेशंस। तो यहाँ पर एसएमसी नॉमिनेशन के ऊपर जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है nomination for SMC membership educationist and social worker. आपने इसको नॉमिनेट करवाना है यहाँ पर। तो नॉमिनेशन के लिए यहाँ पर क्या करोगे, जो एक एजुकेशनिस्ट है उसका मोबाइल नंबर, जहाँ एक सोशल वर्कर है वो आपका स्कूल के आसपास का होना चाहिए, टेन किलोमीटर के रेडियस में होना चाहिए। तो उसकी जो डिटेल होगी वो आप यहाँ पर फिल करोगे। तो फिल करने से पहले सबसे पहले आप क्या करोगे, उसका एक फ़ोन नंबर है वो फ़ोन नंबर आप यहाँ पर फिल करोगे एंड then फिर क्या करोगे, उसको सर्च करोगे। यहाँ पर मैं कोई भी एक फ़ोन नंबर डालता हूँ एज ए डेमो के तौर पर एंड then यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ। जैसे मैंने सर्च किया, अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, you are not nominated for the SMC membership yet, please fill the form for nomination. अगर आपने नॉमिनेशन के लिए आना है तो आपको ये फॉर्म फिल करना पड़ेगा। इसमें क्या करना पड़ेगा आपको, जो भी आपका एजुकेशनिस्ट है या फिर जो आपका क्या है सोशल वर्कर, आपके गांव का, आपके आसपास का, उसका नाम, उसका मोबाइल नंबर, वो किसके लिए नॉमिनेशन करना चाहता है, सोशल वर्कर के लिए या फिर एजुकेशनिस्ट के लिए, तो वो आप यहाँ पर फिल करोगे अगर वो एजुकेशनिस्ट है या फिर वो सोशल वर्कर है। तो यहाँ पर उसका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, डिस्ट्रिक्ट जो भी आपके स्कूल का डिस्ट्रिक्ट है वो आप सिलेक्ट करोगे, ठीक है। एंड then यहाँ पर ब्लॉक आ जाएगा, जो भी आपका ब्लॉक है वो आप फिल करोगे।
देन उसकी जो कैटेगरी है स्कूल की वो यहाँ पर आ जाएगी, जैसे कि middle primary, high, senior secondary, जो भी स्कूल है आपका। जैसे कि मैं यहाँ पर प्राइमरी सेलेक्ट करता हूँ और जो भी स्कूल का नाम है एक्स वाई जेड, तो यहाँ पर मैं वो सिलेक्ट कर देता हूँ। तो ये फिल करने के बाद यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, past experience of the social worker NGO. अगर आपका कोई पास्ट में कोई सोशल वर्कर का या एनजीओ का एक्सपीरियंस है वो आप यहाँ पर फिल करोगे इसकी detail. Why should you become a member, आप मेंबर क्यों बनना चाहते हो वो आप यहाँ पर फिल करोगे। अब यहाँ पर देखिए नीचे क्या लिखा हुआ है, declaration, I commit at least four hours every month to the school and perform the role of the social worker in the SMC for the best my ability. I stay within the distance of ten kilometre, मैं 10 किलोमीटर के रेडियस में ही रहता हूँ स्कूल के, तो ये आपको यहाँ पर फिल करना पड़ेगा। अगर यहाँ पर मैं करता हूँ एजुकेशनिस्ट, तो यहाँ पर वो उस हिसाब से क्या होगा, डिटेल आ जाएगी। तो ये सारी की सारी डिटेल आपने यहाँ पर फिल करने के बाद क्या कर देना है, इसको सबमिट करना है। जब ये दोनों की डिटेल आपकी सबमिट हो जाएगी एंड then उसके बाद आपने क्या करना है, जब आप अपने स्कूल में लॉगिन करोगे तो लॉगिन में वहाँ पर ये दोनों के दोनों का डाटा वहाँ पर क्या करवा देगा, वो डिस्प्ले करवा देगा। जैसे कि मैं यहाँ पर लॉगिन करता हूँ, मैंने फॉर एग्जांपल दो नॉमिनीज जो हैं आपके सोशल वर्कर और एजुकेशनिस्ट, उसकी डिटेल फिल की है एंड then मैं यहाँ पर स्कूल एंड ऑफिस लॉगिन में जाऊँगा। यहाँ पर अपने स्कूल में मैं क्या करूँगा, लॉगिन करूँगा एंड then वहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि वो कहाँ पर डिस्प्ले करेगा। तो जैसे मैंने अब मैंने स्कूल में लॉगिन किया हुआ है, तो आप क्या करोगे, यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन, यहाँ पर आप एप्लीकेशन सेक्शन में जाओगे एंड then यहाँ पर हमारे पास क्या है, एसएमसी नॉमिनेटेड एप्लीकेंट। आप यहाँ पर चेक करना, यहाँ पर जो भी आप दो की डिटेल फिल करोगे वो दोनों के दोनों आपके यहाँ पर डिस्प्ले करवा देगा। ठीक है, ये आपके नॉमिनेशंस आ चुके हैं। एप्लीकेशंस अब आपने एसएमसी के लिए कैसे अप्लाई करना है, उसके लिए आप एप्लीकेशन में जाओगे तो यहाँ पर हमारे पास क्या है, SMC Committee. आप SMC Committee के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने जो SMC Committee का जो है, तो यहाँ पर आपके सामने क्या लिखा हुआ है, add SMC member one by one, final submit button and upload signed copy will be visible if 12 members are added. तो जब आप यहाँ पर 12 मेंबर सारे के सारे ऐड कर दोगे, उसके बाद आपको यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर जो लिखा हुआ है ना ये डिटेल वाली, ये सारी की सारी डिटेल आपकी यहाँ पर फिल हो जाएगी 12 मेंबर की। और लास्ट में आपको मिलेगा फिर फाइनल सबमिट इस तरफ एंड then इस तरफ मिलेगा आपको अपलोड डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट कौन सा आपने अपलोड करना है, ये वाला download SMC committee member form, आपने इसको डाउनलोड करना है। जब इसको डाउनलोड करोगे तो यहाँ पर आपके सामने फिर वो क्या करेगा, इसको आपने फिल करके अपलोड करना है। ये आपका परफॉर्मा जो है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, देखिए ये वाला आपका परफॉर्मा है। यहाँ पर आपके स्कूल का नाम है, ब्लॉक का नाम है, स्कूल मुखी का नाम है, मोबाइल नंबर है। तो यहाँ पर आपकी देखिए चेयरमैन है, ये मेंबर्स है आपके, ठीक है, ये अध्यापक है मेंबर, ये विधिक माहिर है आपका, स्कूल मुखी और इंचार्ज। तो ये सारी की सारी डिटेल फिल करने के बाद यहाँ पर यहाँ पर एक तरफ आएंगे आपके एसएमसी के चेयरमैन के साइन, एक तरफ आएंगे आपके स्कूल इंचार्ज के साइन। ये सारी की सारी डिटेल फिल करने के बाद जब आपने इसको स्कैन करके यहाँ पर क्या करना है, फिर अपलोड करना है, फिर जाके आपने इसको क्या करना है, फाइनल सबमिट करना है।
फिर आपकी यहाँ पर सारी की सारी डिटेल क्या होगी, वो फिल हो जाएगी। अब डिटेल में फिल क्या करना है आपने, उसका नाम आ जाएगा, यहाँ पर डेजिग्नेशन जो भी है कि चेयरमैन है, वाइस चेयरमैन है, मेंबर सेक्रेटरी है, एजुकेशनल एक्सपर्ट है, स्कूल टीचर है और मेंबर्स हैं। तो ये सारी की सारी डिटेल आपने यहाँ पर फिल करनी है। उसका जेंडर क्या है, मेल है, फीमेल है, उसका मोबाइल नंबर क्या है, रिलेशन विद चाइल्ड, फादर है, मदर है, गार्डियन है, या फिर नॉट एप्लीकेबल। अगर आप फादर हो तो आप फादर लिखोगे, अगर आप मदर हो तो मदर यहाँ पर लिखोगे। एंड देन जब आप फादर के ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ पर मैं कोई एक पर क्लिक करता हूँ यहाँ पर, फिर वो पूछेगा कि आपका जो चाइल्ड है वो किस स्कूल में है, नेम ऑफ चाइल्ड, उस बच्चे का नाम क्या है और उसकी जो क्लास है वो कौन सी है, वो आपकी क्लास यहाँ पर फिल करोगे। एंड देन ऐड मेंबर के ऊपर क्लिक करके एक मेंबर आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। मान लीजिए कि आपका बच्चा स्कूल में नहीं है, देन आप क्या करोगे, नॉट एप्लीकेबल करोगे। नॉट एप्लीकेबल जब करोगे तो यहाँ पर जो डिटेल होगी नेम ऑफ चाइल्ड और क्लास की, वो यहाँ पर वो क्या होगी, वो आपकी हाइड हो जाएगी। देखिए यहाँ पर वो क्या होगी, आपकी हाइड होगी है। एंड देन यहाँ पर आप क्या करोगे, उस मेंबर को ऐड कर दोगे। ऐसे सारे के सारे मेंबर ऐड करने के बाद, डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के बाद फिर आपने क्या करना है, इसको फाइनल सबमिट करना है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो कि आपने जो एसएमसी की डिटेल है उसको आपने कैसे फिल करना है ऑनलाइन। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल ileana tech को, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you so much. जय हिंद।